हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ बहुत ही चॉकलेटी इजी क्विक डेजर्ट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो घर पे पड़े हुए सामान के साथ ही बनकर इजीली रेडी हो जाता है। इसके लिए हम सबसे पहले ले लेंगे एक पैन और उसमें डाल देंगे आधा लीटर दूध। यहाँ पर मैंने normal full fat cream milk का यूज़ किया है, जिसे मैंने उबाल कर ठंडा कर लिया था। अब जब तक कि दूध में एक उबाल आ रहा है, तब तक एक कटोरी में हम ले लेंगे दो से ढाई चम्मच Cornflour. साथ ही इसमें ले लेंगे एक चम्मच के अराउंड Cocoa Powder. अगर आपके पास घर पे Cocoa Powder अवेलेबल नहीं है तो इसकी जगह आप किसी भी मिल्क चॉकलेट का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा कर कर रूम टेम्परेचर पर किया हुआ थोड़ा सा दूध डालेंगे ताकि इसका एक स्मूथ मिक्सचर बन सके। अब हम इस रेडी किए हुए मिक्सचर को उबले हुए दूध में डाल देंगे और इसे साथ में ही चम्मच की हेल्प से स्टर करते रहेंगे ताकि ये नीचे की तरफ चिपके नहीं और इसमें कोई लम्स ना बने। इसे हमें तब तक चलाते रहना है जब तक कि ये पूरी तरीके से गाढ़ा नहीं हो जाता। इसे हमें नॉर्मली जैसे कि हम कस्टर्ड बनाते हैं उसकी कंसिस्टेंसी से थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ा रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा मिक्सचर था वो गाढ़ा हो चुका है। अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ चार टेबलस्पून Sugar और इसे भी हम तब तक चला लेंगे जब तक कि ये अच्छी तरीके से इसमें डिज़ोल्व नहीं हो जाती। और जैसे ये डिज़ोल्व हो जाएगी गैस को कर देंगे हम बंद। अब यहाँ पर ले लिया है मैंने एक कंटेनर जो कि रेक्टेंगल है, आप किसी भी साइज़ किसी भी शेप का ले सकते हैं। और हम इसमें अब इस तैयार किए हुए मिक्सचर को कर देंगे पोर। अब एक लेयर इस मिक्सचर की ऐड करने के बाद मैं इसमें डालूंगी Chocolate Biscuit. यहाँ पर मैंने लिए हैं बोनबोन के बिस्किट, आप अपने पसंद के किसी भी Chocolate Biscuit का यूज़ यहाँ पर कर सकते हैं। अब इसकी एक लेयर प्रॉपरली हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद फिर से हम इस मिक्सचर की एक लेयर डालेंगे। अच्छा, यहाँ पर जो हमने ये चॉकलेट मूस बनाकर रेडी किया हुआ है, इसे हमें गरम-गरम ही असेंबल करना है, इसे बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना, नहीं तो ये जम जाएगा। अब ये मूस हमारा प्रॉपरली असेंबल हो चुका है। अब हम इसे एक से दो घंटे के लिए कर देंगे फ्रीज़। यहाँ पर मूस को फ्रीज़र से निकालने के बाद मैंने उसे बिस्किट्स को क्रश कर कर ही उसे गार्निश कर दिया। साथ ही में मैंने उस पर स्ट्रेनर की हेल्प से थोड़ा सा Cocoa Powder डस्ट कर दिया। यहाँ पर ये हमारा चॉकलेट मूस बनकर हो चुका है रेडी और ठंडा ठंडा खाने के लिए है बिल्कुल तैयार। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.